प्रकाश राज जी, कई दिनों से आपका डायलॉग नहीं सुना, कुछ सुनाइए ना।
मोदी जी बेशरम है, बेशरम है मोदी जी, ऐसे प्राइम मिनिस्टर कभी नहीं देखा।
क्या बात कर रहे हैं प्रकाश राज जी, लेकिन ऐसा क्यों?
அவர் வந்து ஒரு ப- பிரதான மந்திரின்னு சொல்றதா பிரச்சார மந்திரின்னு சொல்றதா தெரியல.
अच्छा, मैं कुछ कुछ जो समझ पा रहा हूं कि प्रधानमंत्री नहीं है Narendra Modi, प्रचार मंत्री हैं। लेकिन मोदी जी को तो दो दो बार देश की जनता ने जिताया है, उन्हें प्यार करती है और वो तो जनता के सुख दुख में साथ रहते हैं।
इंसान दुखी हो सकता है, मोदी जी नहीं, इंसान ही नहीं है, नंबर वन झूठे बाज है।
और कुछ बोलना हो तो बोल दीजिए।
Modi ji and Shah have just destroyed everything.
बाप रे बाप, इतना जहर! आप मोदी जी पर इतना जहर कैसे उगल लेते हैं?
I am anti Modi, I am anti Hegde, I am anti Amit Shah.
फिर अपने बारे में भी बता दीजिए कि आप क्या हैं।
मैं लाजवाब हूं।
लेकिन जानते हैं दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी को गाली देने वाले ये लाजवाब शख्स एक ऐसी कंपनी का ब्रांड एम्बेसडर बने जो 100 करोड़ रुपए ठग कर रफू चक्कर हो गया। बड़े ध्यान से सुनिएगा, 100 करोड़ रुपए, और प्रकाश राज ने कुछ भी नहीं किया, कुछ नहीं कहा। मोदी जी से तो बड़ा सवाल जवाब करते हैं ना। इसका मतलब है दोस्तों कि मोदी जी को जी भर कर गाली देने वाले इस शख्स की कहानी ऐसी है जो आज जानना जरूरी है, जिनके ब्रांड एम्बेसडर बनने से इस देश के हजारों लोग फंस गए, जिनके जीवन भर की जमा पूंजी बर्बाद हो गई। आज मैं इसी को डिकोड कर रहा हूं। साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बर्णवाल। आज मैं फिल्मी पर्दे के एक खलनायक की चर्चा करूंगा। फिल्मी पर्दे का ये जो खलनायक है ना, उसका नाम प्रकाश राज है, जो दक्षिण भारत में प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ जहर उगलकर लोगों के बीच लोकप्रिय होना चाहता है, तालियां बजवाता है। लेकिन सच्चाई ये है कि आर्ट के नाम पर, कला के नाम पर ये राजनीति की दुकान चलाता है। और प्रकाश राज के बारे में जब मैं बता रहा हूं तो एक हिंदी फिल्म आई थी सिंघम, उसमें ये खलनायक की भूमिका में थे। लेकिन इसके बाद इनकी हिंदी फिल्में आनी कम हो गई। अब क्यों हो गई आप समझने का प्रयास कीजिए, लोग भी जानते हैं। और इसके बाद जो आज की स्थिति है ना, और कई सारे विवाद मैं सारा अभी दिखाऊंगा आपको, ये रियल लाइफ में भी खलनायक की भूमिका में नजर आने लगे।
अपनी फिल्मी पहचान को कैश कराने के लिए इन्होंने दक्षिण भारत की एक ज्वेलरी कंपनी प्रणव, उसका विज्ञापन किया। आपको मैं उस विज्ञापन का कुछ हिस्सा दिखा रहा हूं, आप देख लीजिए। इसमें जनाब लोगों से कह रहे हैं कि ये बड़ी अच्छी कंपनी है, इसके प्रोडक्ट खरीदिए। यही तो विज्ञापन में करते हैं ना, लोगों का विश्वास बढ़ाने का प्रयास किया जाता है और वही काम प्रकाश राज लगातार करते रहे। आपके मन में हो सकता है ये सवाल उठे कि भाई सब कोई करता है, हर कोई अपनी लोकप्रियता को भुनाना चाहता है, लेकिन प्रकाश राज के बारे में ऐसा नहीं कहा जा सकता। ये जिस ज्वेलरी कंपनी के बारे में कह रहे हैं ना, उससे तो ये मोटा पैसा कमा लिया इन्होंने, लेकिन इनका विश्वास मानकर जो हजारों लोग इस कंपनी के ऊपर इन्वेस्ट किया जिन लोगों ने, वो सब के सब जालसाजी का शिकार हो गए। और कैसे हो गए मैं आपको बताता हूं। त्रिरुचि की इस कंपनी की शाखाएं तमिलनाडु के चेन्नई, इरोड, नागेरकोल, मदुरई, कुंबाकोनम और पुडुचेरी में है। और इस दुकान के जरिए लोगों को यह कहा गया कि आप सोने में इन्वेस्ट कीजिए और उसके बाद जब समय पूरा हो जाएगा तो आपको ब्याज दिया जाएगा। अब लोग इस पर भरोसा तो करेंगे नहीं, वो तो प्रकाश राज हैं भाई। अब देखिए, हर जगह तो दो तरह के लोग होते हैं ना, मोदी विरोधी भी होते हैं। अब जो मोदी विरोधी थे वो तो प्रकाश राज की बात को मानेंगे ना, उन लोगों ने मोटा इन्वेस्ट किया, लेकिन जानते हैं जब ब्याज देने की बारी आई ना तो कंपनी नहीं दे रही थी और लोगों का प्रेशर बना, तो उसके बाद ये कंपनी ने अपनी दुकान बंद करके रफू चक्कर हो गए। 100 करोड़ रुपए, बड़े ध्यान से सुनिए, 100 करोड़ रुपया लेकर ये कंपनी चंपत हो गई। और जब से ये कंपनी दोस्तों लोगों का पैसा लेकर भागी है, तभी से प्रकाश राज भी गायब हैं, कहीं नहीं दिख रहे हैं, कुछ बयान भी नहीं दिख रहा है। अगर किसी को दिखा हो तो जरूर बताइएगा कमेंट में, मैंने तो नहीं सुना, जो भी मैं सर्च कर पाया वहां तो नहीं दिखा कुछ भी। और हजारों लोगों की जीवन भर की कमाई खत्म हो चुकी है। आप सोचिए, हर इंसान जो है ना कमाई के बारे में सोचता है ना कि पैसे पड़े हैं, चलो दो पैसे और बढ़ जाएंगे, ये कंपनी कारोबार कर रही है, कुछ तो कर रही है, और ये विश्वास तो प्रकाश राज की वजह से हुआ है, लेकिन वो तो सब खत्म हो गया। अब प्रकाश राज ने तो चुप्पी साध ली है। वरना आप याद रखिए दोस्तों, आज से पहले कोई भी समस्या हो देश में, बस एक ही आदमी जिम्मेदार होता था, प्रधानमंत्री मोदी, उससे जवाब मांगते थे। और ये जनाब 2019 में जब चुनाव लड़ रहे थे तो इन्होंने क्या कहा था, एक छोटा हिस्सा सुना रहा हूं, सुन लीजिए।
रिपोर्ट कार्ड नहीं है, रोजगार का क्या हुआ उसका जवाब दो, किसानों का हालत क्या हुआ उसका जवाब दो, स्कूल्स का क्या हुआ उसका जवाब दो, उसका जवाब जवाब नहीं है।
जानते हैं दोस्तों, प्रकाश राज खलनायक की भूमिका करते करते अपने आप को रियल लाइफ का भी हीरो समझ बैठे थे और प्रधानमंत्री मोदी को क्या क्या नहीं कहते थे, आप बयान सुनिए।
मोदी जी बेशरम है, बेशरम है मोदी जी। ऐसे प्राइम मिनिस्टर कभी नहीं देखा। जब चुनाव आयोग ने बोला है, जो हमारा आर्मी ने बोला है, आर्मी का और इस हमला का पॉलिटिक्स मत करो, फिर कर रहा है क्योंकि उनको।
आपको जानकर दोस्तों यह भी आश्चर्य होगा कि प्रकाश राज के मन में सिर्फ प्रधानमंत्री मोदी का विरोध था और उन्होंने 2019 का चुनाव भी सिर्फ इसलिए लड़ा था कि वो जो प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ डायलॉग मार रहे थे उससे जो विरोधी खेमे के लोग थे वो तो खुश थी, ताली बजाती है, तो उन्हें लग रहा था कि जीत भी अवश्य मिलेगी। आप देख लीजिए। लेकिन हुआ क्या? हुआ एकदम उल्टा। बेंगलुरु से निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में ये जनाब चुनाव लड़ रहे थे, चुनाव हार गए और चुनाव हारे नहीं बल्कि जमानत तक जब्त हो गई। बहुत सारे फिल्मी सितारे लड़ रहे थे ना, किसी की स्थिति इतनी बुरी नहीं रही। प्रकाश राज की जमानत जब्त हो गई और जमानत जब्त होने के बाद क्या कहा यह भी देखना चाहिए। देखिए, लोकसभा चुनाव में हार से झुंझलाए प्रकाश राज ने किया ट्वीट, मोदी की जीत मेरे मुंह पर करारा तमाचा है। आपको लग रहा होगा कि भैया आदमी डाउन टू अर्थ है, लेकिन नहीं, मोदी की जीत मेरे मुंह पर करारा तमाचा है। यह दरअसल दोस्तों प्रकाश राज का अहंकार है, जिसकी राजनीति में कोई पकड़ नहीं है, जिसके पास कोई संगठन नहीं है, जिसकी कोई पार्टी नहीं है, जिसका कोई राजनीति का आधार नहीं है, वो व्यक्ति उस आदमी के साथ, उस शख्सियत के साथ खुद की तुलना कर रहा है जो पिछले कई दशकों से सामाजिक जीवन में है, जनता की सेवा कर रहा है और अपने परिश्रम के बल पर दो दशक से भी अधिक समय से मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री का चुनाव जीतता आ रहा है और उससे ये जनाब तुलना करते हैं। और प्रकाश राज सिर्फ तुलना नहीं करते हैं, कैसी कैसी बात कहते हैं, आप सुनिए। वो कहते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी हिंदू नहीं हैं। आपको ये जानना तो जरूरी है ना, जब आज उनके ऊपर मामला आ रहा है तो ये सारी चीजें जानना दोस्तों जरूरी है। और इतना ही नहीं, उदयनिधि स्टालिन के बयान का समर्थन करते हुए ये भी कहते हैं कि सनातन धर्म को इस देश से उखाड़कर फेंक देना चाहिए। और एक चीज दिखाता हूं, जब प्रधानमंत्री मोदी ने नए संसद भवन का उद्घाटन किया था तो प्रकाश राज ने एक ट्वीट में देखिए सनातन धर्म को लेकर क्या लिखा था, जिसमें प्रधानमंत्री मोदी साधु संतों के साथ बैठे हैं, उस पर लिखा है Tanathani पार्लियामेंट, Tanathani पार्लियामेंट। मजाक उड़ाते हैं। और इस आदमी की मानसिकता का अंदाजा दोस्तों इस एक ट्वीट से भी लगता है, जिसमें यह प्रधानमंत्री मोदी का इजराइल को समर्थन देने पर यह सवाल पूछता है, हिज मन की बात, जस्ट आस्किंग।
इसके लिए प्रधानमंत्री जो है ना, वो देश का प्रधानमंत्री नहीं है, वो इनके मन में भरा हुआ जहर है जिसकी नजर से ये प्रधानमंत्री मोदी को देखते हैं। और सिर्फ प्रधानमंत्री मोदी के विरोध में ये व्यक्ति किसी भी सीमा तक चला जाता है। क्या क्या नहीं कहा, मैं आपको और एक एग्जाम्पल देता हूं दोस्तों। सिर्फ संसद नहीं, संसद की नीतियां नहीं, बल्कि अभी जब चंद्रयान थ्री चंद्रमा पर पहुंचा तो ऐसा भद्दा पोस्ट इस व्यक्ति ने सोशल मीडिया पर डाला कि सभी ने जमकर क्लास ली और इनके खिलाफ एफआईआर भी दर्ज हो गई। मतलब उस पर तो मैंने वीडियो ही बनाया था कि यह आदमी कितना जहर से, नफरत से भरा हुआ है और इसीलिए लोगों ने यह कहना शुरू कर दिया था कि यह व्यक्ति घृणा में अंधा हो चुका है। इसलिए कहा गया दोस्तों, प्रकाश राज अगर सही मायने में देखिए तो एक मानसिक रूप से एक रोगी लगते हैं, क्योंकि जब वो हकीकत में दोस्तों पर्दे के जीवन और अपने रियल जीवन को एक जैसा समझने लगता है तो फिर ये समझ लेना चाहिए कि उसके दिमाग में कुछ केमिकल लोचा है। और इसीलिए प्रकाश राज के मन में ये है कि प्रधानमंत्री मोदी उनसे भी अच्छे कलाकार हैं। तो कुल मिलाकर दोस्तों, प्रकाश राज पर वैसे तो ये वीडियो बनाने का मन नहीं था, लेकिन जब मैंने देखा कि इस व्यक्ति ने एक विज्ञापन का प्रचार किया, ब्रांड एम्बेसडर बना, और जब सैकड़ों करोड़, सौ करोड़ रुपए की ठगी हो गई, हजारों लोग परेशान हो गए, तो एक ऐसा व्यक्ति जो सिर्फ कलाकार नहीं है, कलाकारी की भेष में ये राजनीतिक व्यक्ति है, ये अपनी सोच को थोपता है, ये जहर से भरा हुआ व्यक्ति है। तो ऐसे में तो सवाल पूछना लाजमी था ना कि आप जब सामाजिक जीवन में इतनी सारी चीजें करते हैं तो आपकी भी तो जवाबदेही होनी चाहिए, क्योंकि आप सवाल तो पूछ लेते हैं लेकिन आपको ये नहीं पता होता कि सत्ता के शीर्ष पर बैठा हुआ व्यक्ति कितना काम करता है, कितना परिश्रम करता है, और उसके बाद भी जब आप जैसे व्यक्ति उन्हें गाली देते हैं तब उसका नतीजा क्या होता है। तो इसीलिए प्रकाश राज से आज ये सवाल पूछना बड़ा जरूरी लगा। बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे निवेदन है साथियों कि आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार।